हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GetItClear चैनल पर। दोस्तों, आपके एचपी में लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अवेलेबल है, तो आइए हम जल्दी से जान लेते हैं कि कौन से डिपार्टमेंट में आपकी ये वैकेंसी रहने वाली है, उसके लिए कैसे आवेदन करना है और उसकी जो आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो क्या है। ठीक है गाइस, तो आइए हम देखते हैं। दोस्तों, आपकी जो वैकेंसी अवेलेबल है वो है Himachal Pradesh state electricity board limited में। तो यहाँ पर दोस्तों उन्होंने बोला हुआ है कि application on prescribed format are invited for filling up the following. अठारह दोस्तों यहाँ पर पोस्टें निकली हुई है क्लास थ्री की, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की, from the person with disability. आपकी डिसेबिलिटी की जो परसेंटेज है वो चालीस प्रतिशत या उससे अबव होनी चाहिए। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपको रखा जाएगा और पे स्केल गाइज उन्होंने मेंशन कर दिया है। कैंडिडेट्स जिनके पास हिमाचली बोनाफाइड है और वो रिक्विजिट क्वालिफिकेशन को फुलफिल करते हैं जो उन्होंने नीचे बताई हुई है, वो वहाँ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है गाइस, तो जो डिजायरस कैंडिडेट्स हैं उनको सबमिट करना पड़ेगा अपना एप्लीकेशन फॉर्म। ठीक है गाइस, थ्रू ऑर्डिनरी रजिस्टर्ड और स्पीड पोस्ट के थ्रू आप अपना फॉर्म जो है वो उनको भेज सकते हैं और इसकी अंतिम तारीख है तेईस छः दो हज़ार बाईस शाम पाँच बजे तक। जो कैंडिडेट्स हैं डिस्ट्रिक्ट लाहौल एंड स्पीति, किन्नौर, पांगी, भरमौर और sub division of Chamba district के जो उन्होंने मेंशन किया हुआ है, उनके लिए अंतिम तारीख है तीस छः दो हज़ार बाईस शाम पाँच बजे तक। Guys, Himachal Pradesh state electricity board limited जो है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा किसी तरह का डिले के लिए। अगर आपका फॉर्म लेट पहुँचता है तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, अपने टाइम से ही अपना फॉर्म जो है वो भेज देना है। तो दोस्तों यहाँ पर बोल के रखा हुआ है कि देखें, सबसे पहले तो कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है कि ब्लाइंडनेस एंड लो विजन के लिए है आपकी छह पोस्टें, deaf and hard of hearing के लिए है सात पोस्टें, locomotor disability including cerebral palsy, leprosy, dwarfism, acid attack victims, muscular dystrophy जो होती है उसके लिए है दो, autism, intellectual disability, specific learning disability and जो मेंटल इलनेस और मल्टीपल डिसेबिलिटी रहती है पर्सन्स के बीच में उनके लिए है तीन। दोस्तों टोटल जो है वो अठारह पोस्टें यहाँ पर उन्होंने बोली हुई हैं। एप्लीकेंट का क्या होना चाहिए, डिप्लोमा और डिग्री होनी चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से। और गाइज यहाँ पर उन्होंने बोला हुआ है कि और A M I E from institution of engineering, only those candidate who are enrolled for AMIE with the Institute of Engineering Kolkata with permanent recognition up to इकतीस पाँच दो हज़ार तेरह would be eligible. Desirable qualification में देखें तो यहाँ पर बोला हुआ है आपको कि नॉलेज होनी चाहिए custom manners and dialects of HP की। एप्लीकेंट जो है वो आपका बोनाफाइड या रेजिडेंट होना चाहिए हिमाचल प्रदेश का। एज जो है वो रहनी चाहिए आपके 18 वर्ष से लेके 45 वर्ष के बीच में। आपको अपर एज लिमिट में रिलैक्सेशन मिलती है वेरियस कैटेगरी के लिए तो वो वैसे ही मिलेगी। मोड ऑफ सिलेक्शन देखिए दोस्तों, तो वेटेज जो रहेगा यहाँ पर उन्होंने बोला हुआ है कि जो टोटल सिलेक्शन प्रोसेस होगा जो 30 मार्क्स का रहता है उसको उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है कि जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन परसेंटेज जो रहेगा आपका मार्क्स का वुड बी डिवाइडेड बाय 10, उसको 10 से डिवाइड किया जाएगा, इज इक्वल्स टू 10 मार्क्स का उन्होंने रखा हुआ है। Percentage for maximum disability as certificate by medical board द्वारा जो दी है, तो आपकी डिसेबिलिटी जिस भी परसेंटेज में फॉल करती है उसके अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलेगा। वेटेज मिलेगा आपको maximum additional qualification percentage of जो आपने ऑब्टेन किए होंगे उसको डिवाइड किया जाएगा 25 से, इज इक्वल्स टू 4 यहाँ पर उन्होंने बोला हुआ है। और यहाँ पर बोला है कि अगर आप नोटिफाइड किसी भी बैकवर्ड एरिया और पंचायत से हैं तो 1 मार्क, लैंडलेस फैमिली से हैं तो 1 मार्क्स, नॉन एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट है तो 1 मार्क, बीपीएल परिवार से हैं तो 2 number, widow divorcee destitute single woman है तो 1 मार्क, सिंगल डॉटर है तो 1 mark, training of at least 6 month duration related to the post अगर आपने की है, ठीक है, तो आपको 1 मार्क्स। और एक्सपीरियंस अगर आपके पास है अब मैक्सिमम अप टू 5 इयर्स का गवर्नमेंट सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में relating to the post applied, तो उसके लिए भी आपको क्या मार्क्स दिए जाएँगे। जो एप्लीकेशन फॉर्म होगा वो इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर अवेलेबल रहेगा, तो काइंडली आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। देखो दोस्तों, जो आपको सेल्फ अटेस्टेड फोटोज कॉपी लगानी पड़ेगी डॉक्यूमेंट की, वो लगाना पड़ेगा matric certificate showing detail of marks obtain, जो आपको डिप्लोमा और डिग्री किया होगा आपने इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में, वो S C S T B P L certificate या एंड बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको लगाना जरूरी है। ऑल द रेलेवेंट सर्टिफिकेट जो भी आपकी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी द्वारा इशू किए हुए हैं और वो जो मेंशन किए हुए हैं ऊपर जो मैंने आपको बताया इवेल्युएशन क्राइटेरिया में, तो उनकी फोटो कॉपी भी आपको अटैच करनी पड़ेगी। एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आपको लगानी पड़ेगी जिसको ड्यूली साइन किया होना चाहिए एप्लीकेंट के द्वारा। ठीक है गाइस, तो जो आपकी अपॉइंटमेंट होगी दोस्तों वो इनिशियली कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर रहेगी और जो कॉन्ट्रैक्ट अपॉइंटीज हैं उनको कोई भी राइट नहीं है क्लेम करने का रेगुलराइजेशन और permanent absorption in Himachal Pradesh State Electricity Board Limited. Candidate को अप्लाई करना पड़ेगा अपना जो भी इनका प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म है उसके ऊपर ही गाइस, तो इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है। नाम आपने जो अपना लिखना है वो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट के साथ ही को देख के ही आपने लिखना है, ठीक है, आगे पीछे स्पेलिंग नहीं करनी है। इनकम्प्लीट एप्लीकेशन फॉर्म अगर आपका पहुंचेगा तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों उसको वो रिजेक्ट कर देंगे, इसलिए आपने फॉर्म को अच्छे तरीके से पूरा फिल करके, अच्छे तरीके से फिलअप करके ही भेजना है। वैलिडिटी जो होती है आपके I R D P B P L certificate की of six month from the date of its issuance. The candidates are required to furnish the valid certificate in support of his her claim. तो गाइज इस चीज़ का भी दोस्तों आपने ध्यान रखना है, ठीक है गाइज। तो गाइज जितने भी इम्पोर्टेंट यहाँ पर पॉइंट्स हैं वो भी इन्होंने मेंशन कर दिए हैं, आपने एक बार इनको खुद से भी पढ़ लेना है। और यहाँ पर देखो इनका फॉर्मेट है कि आपने जूनियर इंजीनियर के लिए अप्लाई जिस फॉर्म पे करना है, यहाँ पर आपने अपनी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगानी है। गाइज यहाँ पर उन्होंने बोला भी था कि फोटो को साइन कर लेना है, तो आपने उसको सेल्फ अटेस्ट कर देना है। नेम ऑफ एप्लीकेंट लिखना है ब्लॉक लेटर्स में, फादर्स नेम आएगा दोस्तों यहाँ पर आपके, डेट ऑफ बर्थ आएगी, मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट को देख के गाइज ये इन्फॉर्मेशन आपने डालनी है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस आएगा। गाइज अगर आप कहीं पढ़ रहे हैं या कहीं नौकरी कर रहे हैं तो आपने क्या करना है, वो वाला एड्रेस यहाँ पर डाल देना है। परमानेंट एड्रेस में आपने जो आपके बोनाफाइड के ऊपर एड्रेस रहता है आप उसको डाल सकते हैं। नेक्स्ट में बोला है कि यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मतलब एकेडमिक, यहाँ पर आप टेन प्लस टू की एकेडमिक क्वालिफिकेशन के बारे में लिख सकते हैं। और यहाँ पर आपने जो भी डिप्लोमा या डिग्री की है टेक्निकल में उसके बारे में दोस्तों आपको जानकारी देनी है कि कौन से कॉलेज से आपने की है, कितने परसेंटेज आए हैं, किस यूनिवर्सिटी के अंदर आपका कॉलेज था, ठीक है। इस disability certificate with percentage and nature of disability, तो गाइज आपने यहाँ पर बताना है कि आपका परसेंटेज क्या है डिसेबिलिटी का और किस तरह की आपकी डिसेबिलिटी है, कौन सी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, जनरल है, S C, S T, O B C, जो भी कैटेगरी है आपकी, किसी तरह के एक्सपीरियंस है, अगर आपने कहीं जॉब की है और एक्सपीरियंस अगर आपको है तो आप वो भी यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। Name of employment exchange where candidate is registered, तो गाइज यहाँ पर आपने एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का नाम लिखना है, कौन सी तारीख को आपने रजिस्टर करवाया और कब तक वहाँ पर आपका है रजिस्ट्रेशन वैल्यू, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर डिक्लेरेशन है कि हाँ मैंने जितने भी इंफॉर्मेशन दी है वो बिल्कुल करेक्ट है, जो मेरे नॉलेज में है। अगर कोई इंफॉर्मेशन फॉल्स पाई जाती है तो मेरा कैंडिडेचर जो है वो कैंसिल या रिजेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर डेट आएगी जिस तारीख को फॉर्म भरा है, यहाँ पर प्लेस, जैसे आप शिमला से भर रहे हैं तो शिमला, और यहाँ पर सिग्नेचर दोस्तों आपने करने हैं। गाइस जहाँ से भी आपको ये फॉर्म अवेलेबल होगा उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो काइंडली आपने क्या करना है वहाँ से इस फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है गाइस। तो गाइस यहाँ पर सीधा तौर पे तो यहाँ पर मेंशन नहीं किया हुआ है कि आपने इसको भेजना यहाँ पर फाइनल है, तो मेरे को लगता था chief engineer OP north Himachal Pradesh state electricity board limited Dharamshala district Kangra में ही आपको ये भेजना है, नहीं तो आप यहाँ पर इनके कॉन्टैक्ट नंबर से जो है वो भी पूछ सकते हैं, ठीक है, अगर आपको हेल्प चाहिए होगी किसी इसके रिगार्डिंग।
तो गाइज़ ये थी बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपके रिगार्डिंग द रिक्रूटमेंट। तो दोस्तों अगर इसके रिगार्डिंग कोई और आपको हेल्प चाहिए होगी तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो GETITCLEAR चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a good day and all the best.